LCM और एचसीएफ, ठीक है। तो सबसे पहले अपन एक बेसिक जो LCM क्या होता है और एचसीएफ क्या होता है उसको एक बार फिर से समझेंगे। हो सकता है आप में से बहुत सारे महारथी ऐसे हो जिनको चीजें समझ में आती हो और पहले से LCM आता है, पर फिर से एक बार अपन नाम को क्लियर करते हैं। एक हमें पढ़ना है सर LCM, क्या पढ़ना है? LCM, और एक हमें पढ़ना है एचसीएफ। एक तो है हमारे पास LCM और दूसरा जो हमारे पास है वो है एचसीएफ, ठीक है। तो ये दो चीजें हमें डिस्कस करनी है, LCM और एचसीएफ। तो LCM को हिंदी में क्या बोलते हैं साहब? हिंदी में क्या बोलते हैं? लघुत्तम। सही बोलो जरा, समापर्तक की समापर्त क्या होता है? लघुत्तम समापवर्तक, ऐसा कुछ देख लो, है ना, मुझे भी हिंदी का उतना नॉलेज नहीं है। लघुत्तम, हालांकि हिंदी मीडियम से हूं, और ये होगा महत्तम, ठीक है, महत्तम समापवर्त्य, समापवर्त्य ऐसा कुछ होता है ना, ये देख लेना, नाम को क्लियर कर लेना, ठीक है। तो इसका जो फुल फॉर्म होता है उसको समझ लेते हैं, ठीक है। फुल फॉर्म क्या होता है? LCM का जो मतलब होता है वो होता है लिस्ट कॉमन मल्टीपल। लिस्ट का मतलब क्या होता है साहब? लिस्ट का मतलब क्या होता है? छोटे से छोटा, या लोवेस्ट भी बोल सकते हो। और एचसीएफ का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है हाईएस्ट, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। यार मुझे एक बात बताओ, क्या आपसे मैं कहूं कि किसी नंबर का मल्टीपल, किसी नंबर का मल्टीपल निकालो हाईएस्ट वाला, तो निकाल देगा कोई? कैसे निकालेगा? दो का हाईएस्ट वाला मल्टीपल बता कौन सा होगा? पहले सोच तो सही, मैं पूछ क्या रहा हूं भाई। दो का पहाड़ा बोलो आखिरी का, बात समझ रहे हो? तो हाईएस्ट मल्टीपल कभी नहीं पूछेगा। मल्टीपल वाले केस में हमेशा क्या होगा? लिस्ट वाला, सबसे छोटा मल्टीपल बताना होगा। और फैक्टर का मतलब क्या होता है? किसी चीज के टुकड़े, तो टुकड़ों में सबसे बड़ा टुकड़ा बता सकता है आदमी। भाई अगर किसी चीज के आप टुकड़े करने बैठे हो तो टुकड़ों में सबसे बड़ा टुकड़ा क्या होगा वो बता सकता है, ठीक है। तो यहां पर क्या कहानी है, अगर इसको अपनी रद्दी लैंग्वेज में समझे अपन, ठीक है, लोकल लैंग्वेज में अगर बात को समझें तो मल्टीपल का मतलब होता है साहब पहाड़ा। क्या होता है? हम जो पहाड़ा बोलते हैं वो हिंदी में इसको गुणनखंड कहते हैं, सॉरी गुणज कहते हैं। क्या कहते हैं? गुणज, किसी चीज का गुणज। अपनी भाषा में बोले तो क्या बोलते हैं? पहाड़ा, किसी नंबर का पहाड़ा। और पहाड़ा कौन सा? दो नंबरों का पहाड़ा बोलना है, दोनों का पहाड़ा बोलना है, दोनों में जो कॉमन पहाड़ा आएगा सबसे पहले वाला, लिस्ट वाला, वही आपका क्या होगा? LCM. कॉमन मतलब होता है सभी में, एक ऐसा पहाड़ा जो सभी में हो, जितने भी नंबर आपको दिए हैं, जिनका भी आपको LCM निकालना है, चाहे दो नंबर हो चाहे तीन नंबर हो। मान लो दो नंबर है और आपको दो नंबरों का क्या निकालना है? LCM निकालना है। तो दोनों नंबरों के पहाड़े में जो सबसे पहले कॉमन नंबर आ रहा है, दोनों नंबरों के पहाड़े में जो सबसे पहले कॉमन नंबर आ रहा है वही क्या होगा? LCM होगा, ठीक है। लिस्ट मतलब क्या? सबसे छोटा, छोटे से छोटा, सबसे छोटा।
क्या इतनी बात क्लियर है आपको? समझेंगे आगे और, ठीक है। <clears throat> अब इसको समझ लो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का मतलब क्या होता है। काम करते हैं अभी इस पर नहीं काम करते, हालांकि ये मैंने यहां लिख दिया, इसको मैं हटा रहा हूं। अपन पहले पूरा LCM समझ लेते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल अगर हम एक उदाहरण लेते हैं साहब, ठीक है, उदाहरण लेते हैं एग्जाम्पल। मान लो मैंने दो नंबर लिए, एक नंबर लिया पंद्रह और एक नंबर लिया पच्चीस, ले ले। तो इन दो नंबर को हमें क्या निकालना है, हमें इनका निकालना है LCM. तो अगर हम बेसिक मेथड पर जाएं, बेसिक को समझने पर बात करें, LCM का मतलब हमें पता है, म का मतलब क्या होता है, मल्टीपल, मतलब पहाड़ा। तो सबसे पहला काम हमारा होगा कि हम क्या लिखें, पहाड़ा लिखें। किसका, पंद्रह का। तो आप अगर पंद्रह का साहब पहाड़ा लिखोगे तो पंद्रह एकम तीस, फिर पैंतालीस, फिर क्या आएगा साठ, पिचहत्तर, ऐसे आगे क्या आएगा साहब नब्बे, फिर एक सौ पांच, फिर एक सौ बीस, फिर एक सौ पैंतीस और फिर डेढ़ सौ, और ऐसे ही आगे भी चला जाएगा। हाँ या ना? ऐसे ही अगर हम यहां बात करें <clears throat> पच्चीस के पहाड़े की, तो पच्चीस का पहाड़ा कौन सा आएगा, पच्चीस, पचास, पचहत्तर, सौ, सवा सौ, डेढ़ सौ, एक सौ पचहत्तर, ऐसे ना ये भी चले जाएगा। तो हमने सबसे पहले किस पर फोकस किया, पहाड़े पर। पहाड़ा लिख लिया। अब क्या करना है, कॉमन ढूंढना है, ऐसे नंबर ढूंढना है जो इसमें भी हो और इसमें भी हो। कॉमन ढूंढने लगे तो यहां पर मुझे क्या दिखा, 75, यहां भी क्या दिखा, यहां पर मुझे डेढ़ सौ दिख रहा है, वहां पर भी डेढ़ सौ दिख रहा है, इसमें भी कहीं, इसमें भी कहीं और आगे भी मान लो कोई कॉमन नंबर आएंगे। अब कॉमन भी हमने ढूंढ लिया जो इसमें भी हो और इसमें भी हो, पर कॉमन में हमें कौन सा लेना है, छोटे वाला। तो छोटा कौन सा है, पिचहत्तर। तो आप कहोगे कि LCM जो हो गया वो क्या हो गया, किसका LCM साहब, पंद्रह और पच्चीस का जो LCM हो गया वो कितना हो गया, सेवेंटी फाइव। अब ये जो आंसर आपका आया है, जरा इस आंसर को घूर घूर के देखो, आपको चीजें और थोड़ी सी क्लियर होगी, ठीक है। इस आंसर को थोड़ा सा आप घूर घूर के अगर देखेंगे तो चीजें और थोड़ी सी क्लियर होगी। क्या चीजें क्लियर होगी, ध्यान दो जरा। ये जो पिचहत्तर आया है सर, ये पंद्रह का भी पहाड़ा है और पच्चीस का भी पहाड़ा है। तो अगर मैं अगर मैं किसी ट्रिक की बात करूं, जब हम कैलकुलेशन सॉल्व हम जब सॉल्व करेंगे तो हम क्या करेंगे, ट्रिक का यूज करेंगे। मतलब इतना नहीं करना होगा, वहां पर आपको आंसर जल्दी से देना है। तो जल्दी आंसर हम कैसे दे पाएंगे, तो आपको क्या करना है, जैसे मान लो ट्रिक की हम बात करें, ट्रिक, तो ट्रिक क्या लगती है, दो नंबर आपके पास है साहब, एक नंबर है कौन सा पंद्रह और एक कौन सा है पच्चीस। तो हमें एक बात अच्छे से पता है कि चाहे LCM कुछ भी हो पर होगा इनका पहाड़ा ही, हाँ या ना, होगा इन दोनों नंबरों का पहाड़ा। तो क्या मैं पंद्रह का पहाड़ा बोलूं कि पच्चीस का बोलूं? पच्चीस के पहाड़े में पंद्रह का पहाड़ा आ जाएगा, पर पंद्रह के पहाड़े में पच्चीस का पहाड़ा देर से आएगा। भाई पंद्रह कम पंद्रह क्या पच्चीस पहाड़े में आ सकता है? तो हमें पहाड़ा किसका बोलना था, बड़े नंबर का बोलना चाहिए, छोटे का नहीं। तो हमने इसका पहाड़ा बोलना शुरू किया, पच्चीस से कम पच्चीस, क्या पच्चीस में पंद्रह का भाग जाता है? नहीं, मतलब ये LCM नहीं होगा। पच्चीस दो पचास, क्या पचास में पंद्रह का भाग जाता है? नहीं जाता, तो ये भी LCM. पच्चीस तिया पिचहत्तर में पंद्रह का भी भाग जाता है। तो मैंने पहले क्या लिया, <clears throat> देखो मैंने लिया सर मान लेते कि LCM क्या है, पच्चीस है, पर अगर ये LCM है, अगर ये LCM है तो LCM तो ऐसा नंबर होता है जो इसके पहाड़े में भी आता है और इसका तो पहाड़ा हम बोल ही रहे हैं, वो तो अब चेक करना नहीं, आपको चेक केवल क्या करना है, क्या ये, क्या ये पंद्रह के पहाड़े में आ रहा है, आ रहा है क्या, नहीं आ रहा, मतलब सर ये LCM तो नहीं है। फिर हमने अगला पहाड़ा लिया, कौन सा, पचास, पचास पच्चीस, अच्छा पच्चीस का तो हम पहाड़ा बोल ही रहे हैं, उसको चेक क्यों करें बार बार, तो आपको केवल चेक करना है क्या पंद्रह के पहाड़े में ही आता है, तो ये भी LCM नहीं है। तीसरा नंबर क्या आया, पचहत्तर। सर ये पच्चीस के पहाड़ा तो हम बोल ही रहे हैं, पंद्रह के पहाड़े में भी आता है, मतलब ये एक ऐसा नंबर है सबसे छोटे वाला, आगे भी और आएँगे, पर ये एक ऐसा नंबर है जो इसके पहाड़े में भी आता है और इसके पहाड़े में भी आता है, दोनों के पहाड़े में आता है। इसका मतलब क्या हुआ कि यही आपका क्या हो गया, L C M, common multiple, इसका भी और इसका भी, हाँ या ना। तो एक और चीज समझ में आई कि सर LCM क्या होता है। अगर मैं एक काम करूँ कि इन दो नंबरों को ऐसे मान लूँ कि ये नंबर मेरा एक्स है और ये नंबर क्या है, वाई है, और LCM को अपन शॉर्ट में एल लिखेंगे, ठीक है। तो मुझे एक बात क्या समझ में आई कि सर LCM क्या होता है, दो नंबर अगर कोई होते हैं ना तो जो LCM होता है वो दोनों नंबरों से पूरा पूरा क्या होगा, डिवाइड होगा। ऐसे लिख दूं क्या, LCM जो होता है वो इससे भी कटेगा और पूरा पूरा कटेगा। LCM क्या होता है, इन दोनों नंबरों का पहाड़ा होता है। ऐसे लिख दूं क्या, चलो यहां तक क्लियर हो गई चीजें। तो LCM क्या होता है, शॉर्ट ट्रिक में आपको कैसे आंसर निकालना है, आपको क्या करना है, दो नंबर दिए हैं तो बड़ा वाला नंबर लेना है, उसका पहाड़ा देखते जाना है। तो आपको ये देखना है कि सर 25 के पहाड़ा, 25 एकम 25, 25 15 से नहीं कटता, फिर 50 लिया, 50 15 से नहीं कटता, फिर 75 लिया, 75 15 से, तो इसका मतलब यही है कि इसका क्या हो गया, LCM. अब ये तो छोटा नंबर था एक, अगर हम बड़े नंबर की बात करें, जरा तुम्हारे पास ढूंढना है क्वेश्चन ऐसे हो तो किसी के पास LCM के सिंपल वाले नंबर दिए हो, ठीक है, तो मत ढूंढो, रहने दो, तुम्हारा दिमाग उधर ही लगाओगे। दूसरा एग्जाम्पल, मैं फिर से नंबर ले रहा हूं, मैंने लिया 15 और क्या ले ले 25 और एक और ले लिया 30। अब मुझे LCM चाहिए, ध्यान समझना मेरी बात को। तो हम किसको LCM मान ले, 30 को। पर अगर सर 30 अगर LCM है ना, तो इसका मतलब तो ये होता है कि 30 किससे कटना चाहिए, 30 से, तो 30 30 से तो कट रहा है, 15 से भी कट रहा है, देखो कट रहा है ना, किससे नहीं कट रहा है, 25 से नहीं कट रहा है। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप अगला नंबर क्या लिखो, 60, पर 60 भी नहीं कटेगा, फिर क्या लिखोगे, 75, तो पच-, 25 से 75 कट जाएगा, मतलब पर वो 30 से नहीं कटेगा फिर, है ना। 30 का पढ़ा लेंगे ना हम, तो 50 क्यों ले रहे हो, 30 और फिर क्या लेंगे 60, फिर क्या लेंगे 90, फिर क्या लेंगे 120। तो यार ऐसे तो बहुत दूर जाना पड़ रहा है, लग रहा है तुम्हें क्या आएगा ही नहीं जल्दी। तो हम एक काम करते हैं सर, दो नंबरों की कोई दिक्कत नहीं है, इन दो नंबरों को इससे कोई दिक्कत नहीं है, हाँ या ना। दिक्कत किसको है, 25 को। तो आपने क्या किया, क्या दिक्कत है पता करो इसको, इस 25 भाई साहब को इस 30 से क्या दिक्कत है वो पता करने। सर मैंने 5 से काटा तो ये 6 बार कटा, 5 से काटा तो कितनी बार कटा, 5 बार। अब ये 5 नहीं कट रहा है, अगर इस 30 के पास 5 होता ना तो ये 5 कट जाता, बोलो हाँ या ना। जो नीचे 5 बच रहा है, अगर 30 के पास एक 5 होता तो ये 5 कट जाता, और अगर ये 5 कट जाता इसका मतलब क्या हुआ कि पूरा पूरा भाग गया।
अरे हाँ या ना? तो हम क्या करेंगे सर, इस तीस के पास पाँच चाहिए, यहाँ हमें चाहिए पाँच। अगर यहाँ पाँच होगा तो कट जाएगा, तो हमने यहाँ पाँच लगा लिया। कितना आ गया साहब? डेढ़ सौ। अब हमें साठ नहीं लिखना पड़ा, नब्बे नहीं लिखना पड़ा, एक सौ बीस नहीं लिखना पड़ा, सीधे कहाँ पहुँच गए हम? डेढ़ सौ पर। कुछ बात समझ में आई यहाँ तक? किसी को डाउट है क्या? अब आप चेक करो सर, इसमें पंद्रह का भी भाग जाता है, पच्चीस का भी जाता है और तीस का भी जाता है। इसका मतलब तीनों नंबरों का भाग जाता है, तो यही हमारा क्या हो गया? LCM. इसमें पंद्रह का भी भाग जाता है, पच्चीस का भी जाता है और तीस का भी जाता है, तो ये आप LCM मान सकते हो, हाँ या ना? किसी को डाउट यहां तक? <clears throat> जब हम पाइप टंकी वाले सवाल करेंगे ना, चाल समय दूरी वाले, तो वहां पर आपको LCM निकालने की जरूरत पड़ेगी और उस केस में आपको ऐसे तुरंत आंसर आना चाहिए। वहां ये मत पूछना कि LCM कैसे आ गया। तो अभी यहां सीख लो, वहां पर जब हम सॉल्व करेंगे, कोई आदमी किसी काम को बीस दिन में करता है <clears throat> और दूसरा आदमी उसी काम को पंद्रह दिन में करता है, तो LCM कितना आएगा साहब? तो आपको यहां लिखना पड़ेगा साठ, तुरंत लिखना पड़ेगा। आपको यह समझना कि ये एक ऐसा नंबर है जो इससे भी कट जाएगा और तो इसकी कैपेसिटी कितनी आ जाएगी? तीन, और इसकी कितनी आ जाएगी? चार। तो वहां पर यह मत सोचना कि LCM कैसे आ रहा है। अगर वहां ये सोच रहे हो फिर मतलब कुछ भी नहीं निकला पढ़ने का, अपना LCM पढ़ाने का मतलब ही नहीं निकला। चलो अगला एक सवाल देखते हैं और आप मुझे आंसर बताएंगे। मैं तीन नंबर फिर से लिख रहा हूं एग्जाम्पल, बताओ क्या आंसर होगा। आंसर बताना साहब। एग्जाम्पल दस, बारह और पंद्रह, LCM क्या होगा? आ रहा है साठ? साठ एक ऐसा नंबर है। अच्छा साठ से छोटा तो नहीं कोई? नहीं तो फिर वो LCM नहीं होगा। LCM छोटा होता है लिस्ट वाला, बड़ा मत बता देना, 120 मत बोल देना कोई। 120 में भी तीनों का भाग जाएगा, साठ साठ में भी इनका भाग जाएगा और 120 में भी जाएगा, 180 में भी जाएगा। पर हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए छोटा नंबर, हाँ या ना? तो इसका जो LCM हो जाएगा, LCM कितना हो जाएगा? LCM किसका? दस का, बारह का और पंद्रह का। क्या डायरेक्टली आप लिख दोगे कितना? साठ। यही आपका क्या हो गया आंसर। एक और नंबर लिखते हैं, चलो एक और नंबर अपन लिखते हैं कोई सा। बताओ भाई एग्जाम्पल ये लिखा मैंने फिर से, बारह, पंद्रह और अट्ठारह, अब क्या होगा बताओ? करके देखो जरा, पेन चला के देख लो, कोई दिक्कत नहीं है। क्या होना चाहिए LCM आपके हिसाब से? अट्ठारह होना चाहिए, ठीक है। पर अट्ठारह में ना तो पंद्रह का भाग जा रहा ना तो नहीं जा रहा है, तो पता करो क्यों नहीं जा रहा है। आपको वो प्रॉब्लम जो क्रिएट कर रहा है जिससे भाग नहीं जा रहा है वो पता करना बस। आप केवल ये पता करो कि भाग क्यों नहीं जा रहा है। हाँ, बहत्तर में पंद्रह का भाग कैसे जाएगा भाया? देखो किसको मान लिया LCM अपन? अट्ठारह मान लिया हमारा LCM है। अट्ठारह अट्ठारह से तो कट जाएगा, इसकी तो प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम किसकी है? पंद्रह की। तो पता करते हैं ना सर, पता करो ना क्या दिक्कत है, पंद्रह से क्यों नहीं कट रहा है साहब? ये लिखा मैंने पंद्रह, तीन से कटेगा ये छह बार और ये अब नहीं कट रहा है, मतलब ये बट्टे का पांच हमें हटाना पड़ेगा।
हटाना पड़ेगा ना। तो बट्टे का पांच अगर हमें हटाना है तो हम क्या करेंगे, ऊपर अट्ठारह के पास क्या लगा देंगे, पांच। तो मैं इस नंबर को लिख दूंगा अठारह पंजे, अगर मैं इस अट्ठारह के पास पांच लगा देता हूं तो अब ये कट जाएगा, बोलो हाँ या ना। तो अब हमारे पास नंबर क्या आ गया, नब्बे आ गया। अब ये जो नब्बे है ये इससे भी कटता है और इससे भी कटता है, पर क्या बारह से कट रहा है? पता करो बारह से क्यों नहीं कट रहा है ये। ये जो नब्बे है ये नब्बे बारह से क्यों नहीं कट रहा है? तो जब मैंने बारह से काटा, छह से काटा तो छह दुआ बारह, छह से कटा ये, छह से काटो, कितनी बार कट रहा है, पंद्रह बार। सर ये दो बच गया, ये पंद्रह दो से नहीं कट रहा है, इसका मतलब यहां दो और होना था, हाँ या ना? तो यहां पर दो और लगा दो, अब कितना आ गया, एक सौ अस्सी। अब ये इससे भी कट जाएगा। अरे भाई दो ही नहीं कट रहा था बस बारह में से, छह तो कट रहा था, तो दो नहीं कट रहा था, हमने इसके बाद दो भी लगा दिया, अब दो है तो दो भी कट जाएगा। तो आपका LCM कितना आ गया, एक सौ अस्सी। तो आपका जो LCM हो गया वो कितना हो गया, एक सौ अस्सी। क्या तुम्हें पल्ले पड़ा मैं क्या लिख रहा हूं? नहीं समझ में आ रही बातें? कोई और नंबर लिखते हैं साहब, एग्जाम्पल और लिखते हैं, बताओ जरा। चौबीस साठ चौरासी, नहीं को विभाजित करेगा पूछ रहा है, को इसको विभाजित करे वो नंबर एचसीएफ होता है, इनसे विभाजित वो होता है। भाई हम जो LCM निकाल रहे हैं वो क्या होता है, LCM क्या होता है देखो जरा, नंबरों से विभाजित होता है, नंबरों को विभाजित नहीं करता वो। LCM नंबरों से विभाजित होता है, अगर नंबरों को विभाजित करने लग गया तो वो टुकड़ा होगा, कोई टुकड़ा ही अपने नंबर को डिवाइड कर सकता है, हाँ या ना, जैसे रियल लाइफ में होता है। बाकी तुम लोग समझदार हो। कौन सा टुकड़ा? दिल का टुकड़ा, पूरे घर को तोड़ के रख देता है। इधर ध्यान दो, नहीं रखता है कैसा? चलो एग्जाम्पल एक और लिखते हैं सर, मैं नंबर लिख रहा हूं बीस पच्चीस तीस, बताओ क्या LCM होगा? किसको मान ले LCM? तीस को मान ले सर, तीस LCM है, पर अगर ये LCM है तो ये पच्चीस से, इससे तो कटेगा, इससे कटना चाहिए, कटना चाहिए ना। तो तीस क्या पच्चीस से कट रहा है पता करो सर। तीस में पच्चीस का भाग दिया तो पांच से ये छह बार कटा, पांच से ये पांच बार कटा, पांच बच गया, ये बचना नहीं चाहिए। तो यहां पर क्या कर लो, पांच से गुणा कर लो, यही पांच यहां हमने गुणा कर दिया, तो अब आंसर कितना हो गया, डेढ़ सौ। अब ये जो डेढ़ सौ ये किससे कट जाएगा, पच्चीस से अब कट जाएगा, पर क्या ये बीस से कट रहा है? नहीं कट रहा है। क्यों नहीं कट रहा है? अगर मैं इस डेढ़ सौ को बीस से भाग देता हूं तो क्या बच रहा है नीचे देखो जरा, दो बच रहा है, मतलब यहां दो और होना चाहिए, ये वाला दो और होना चाहिए। तो अब, अब नंबर क्या आ गया, तीन सौ। तो यही तीन सौ आपका क्या हो गया, LCM. अब मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूं कि जब बचपन में आप करते थे स्कूल में, मैम ने आपको कैसे सिखाया था जब आप स्कूल जाते थे, इनका LCM अगर लेना तो मैम आपको ऐसे सिखाते थे, दो पच्चीस और तीस। तो शायद तुम्हें याद हो तो तुम ऐसा करते थे, दो का भाग दिया दस बार, इसमें भाग नहीं जाता, इसमें कितनी बार, पंद्रह बार। फिर दो का भाग दिया, बोलो कितनी बार, पांच बार, इसमें नहीं जाता, इसमें भी नहीं जाता। फिर किसका भाग देते थे, तीन का रे साहब, इसमें नहीं जाता, पांच, इसमें भी नहीं जाता, इसमें पाँच बार। अब हम पाँच का देंगे तो पाँच का ये एक ये एक, ये पाँच, फिर पाँच का देंगे तो एक एक एक। तो ये हमारा क्या गया? LCM. पच्चम पच्चीस पच्चीस तिया पचहत्तर पचहत्तर दुआ, डेढ़ सौ दुआ, तीन सौ, तो भी तीन सौ ही आना है। आ रही बात समझ में? तो आपको अगर खूब अच्छा लग रहा है ऐसा करना तो आप ऐसे कर लो, कोई दिक्कत किसी को? ये समझ में आ गया? तो उम्मीद है कि LCM होता क्या है ये तो हम समझ चुके हैं। उम्मीद है कि LCM क्या होता है ये तो हम बहुत अच्छे से समझ चुके हैं कि LCM होता क्या है। LCM क्या होता है साहब, जरा एक बार बोल के देखो खुद से क्या होता है। LCM एक ऐसा नंबर होता है जो उन नंबरों से पूरा पूरा डिवाइड होगा जिनका हमने क्या निकाला है, LCM. LCM एक ऐसा नंबर होता है जो उन नंबरों से पूरा पूरा डिवाइड होगा जिनका हमने क्या निकाला है। ये जो LCM है ये 20 से भी पूरा डिवाइड होगा, 25 से भी होगा और 30 से भी होगा। किसी को डाउट यहां तक? क्लियर हो गया LCM क्या होता है? ठीक है। अब देखो सवाल क्या होते हैं एग्जाम में आपको क्या देखने को मिलता है, सवाल क्या होता है वो आपको कैसे समझना है। एग्जाम वाला आपको बोलेगा नहीं, यहां तो मैं बोल रहा हूं कि इन तीन नंबरों का क्या निकालो, LCM निकालो। एग्जाम में आपसे ये कहा नहीं जाएगा LCM निकालो, आपको खुद समझना पड़ेगा कि मुझे LCM निकालना है या एचसीएफ। और ये बहुत सारे बच्चों का बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है कि तीन नंबर तो है पर वो भूल जाता है कि इसमें LCM निकाल के आंसर लाऊं या एचसीएफ निकाल के। तो आप खुद बताना मुझे, मान लो एक सवाल मैंने दे दिया, मैंने कहा कि भाई एक <clears throat> circle ले लेते हैं, चलो देखो मान लो कि ये एक सर्कल है, हाँ या ना, ये एक सर्कल है और इस सर्कल में दो बंदे हैं जो यहां से दौड़ना शुरू किए। कल भी हमने ये डिस्कस किया था, कोई दो बंदे हैं जो यहां से दौड़ना शुरू करेंगे, एक बंदा ये रहा और दूसरा बंदा ये रहा। तो ये दो बंदे दौड़ना शुरू करेंगे और इन दोनों बंदों में क्या है, ये यहां से दौड़ेगा और ये भी यहां से दौड़ेगा। इसकी जो स्पीड है वो 20 है, 20 मीटर पर, नहीं नहीं 20 नहीं, मैं ये लिखा हूं, ये जो ये जो बंदा है ये एक पूरा चक्कर 20 मिनट में लगाएगा। कितने मिनट में? ये एक पूरा चक्कर 20 मिनट में लगाएगा और ये जो पूरा चक्कर लगाएगा वो 30 मिनट में लगाएगा। कितने मिनट में? 30 नहीं मानते, 25 मान लेते हैं, 25 मिनट में लगाएगा। और ये दोनों लोग, ये दोनों लोग सुबह 10 बजे दौड़ना शुरू हुए, एग्जैक्ट 10 बजे। कितने बजे? 10 बजे। तो अब मेरी बात को समझना होगा क्या कि ये बंदा दौड़ दौड़ के, ये बंदा जो है ये दौड़ना शुरू करेगा तो 20 मिनट में कहां जाएगा? ये यहां जाएगा, वापस आ जाएगा। क्या ये बंदा भी दौड़ के इसके पास आ जाएगा तब तक? तो ये कहां इधर आगे हो जाएगा, आगे हो जाएगा। दुष्ट लोगों, वो 20 मिनट में यहां पहुंचेगा, 25 में पहुंचेगा, आगे कहां से निकल जाएगा? ये बंदा पीछे रहेगा क्योंकि ये 25 मिनट में यहां आएगा और जब 25 मिनट होंगे तब तक ये कहीं इधर आ जाएगा, आएगा ना? कुछ पल्ले पड़े कहानी। 25 मिनट वाला देर पहुंचेगा कि 20 वाला देर से पहुंचेगा? 25 वाला देर से पहुंचेगा। मेरा कहना साहब ये पड़ रहा है, इसकी स्पीड 20 है, इसको खुश करते हैं, इसकी स्पीड 25 है, इसकी बीस है, इसकी पच्चीस है। ज़्यादा स्पीड किसकी है? देखो, मेरी बात सुनो, एक जगह मैं क्या यूज़ करता हूँ? स्पीड। तुम लोग मेरी बात को समझ, एक जगह मैं टाइम यूज़ करना हूँ। स्पीड किसकी ज़्यादा होगी दोनों में से, इसकी या इसकी? मतलब मैं चार पाँच घंटे में कहीं जाऊँ तो मेरी स्पीड बहुत तेज है। अरे इसकी स्पीड ज़्यादा है, ये तभी जल्दी जा रहा है। इसकी स्पीड कम है, इसलिए ये लेट जा रहा है। आंकड़ा बड़ा होने से ज़्यादा नहीं होता सब कुछ। अब बताना फिर से, बताना जल्दी कौन पहुंचेगा, बीस वाला कि पच्चीस वाला? ज़्यादा स्पीड किसकी है कि पच्चीस वाले की है? चलो अभी पच्चीस भी आंसर आ रहे थोड़ी देर पहले। तो अब मेरी बात सुनना, होगा क्या? अब मैं इसको ऐसे घुमा घुमा के तो बता नहीं सकता कि ये घुमा ये आया, ये घुमा ये आया। इसको अपन यहां लिखते हैं। पहले इस बंदे की बात करते हैं जो खुश है, ठीक है? जो बंदा खुश है वो बंदा कब कब वहां वापस आएगा उसी बिंदु पर। ये बंदा इस बिंदु पर कब कब आएगा ये आपको पता करना है, ठीक है? तो खुश वाला बंदा कितनी कितनी देर में, बीस मिनट में आ जाएगा। फिर बीस मिनट में दूसरा चक्कर चालू होगा तो कितने मिनट हो जाएँगे, चालीस, फिर साठ, फिर अस्सी, फिर सौ, ऐसे आते जाएगा वो, हर बीस मिनट में आएगा ना। और जो दुखी है वो बंदा धीरे धीरे दौड़ रहा है, और वो बंदा कब दौड़ेगा, पच्चीस मिनट में पहला चक्कर पूरा करेगा, पचास मिनट में दूसरा चक्कर, पचहत्तर मिनट में तीसरा चक्कर और सौ मिनट में चौथा चक्कर। सर ये सौवां मिनट ऐसा है जब दोनों वापस वहाँ मिल चुके होंगे। सौ मिनट बाद आफ्टर हंड्रेड मिनट ये भी यहाँ जाएगा और ये भी यहीं आ जाएगा, इसी बिंदु पर दोनों मिलेंगे। इससे पहले यहाँ आए तो हैं, पर जब ये आया था तो ये नहीं आया था, ये आया था तो ये निकल चुका था। कुछ कहानी समझ में आ रही है? तो एक टाइम हमें मिला, सौ मिनट बाद ये दोनों वापस कहाँ, उसी बिंदु पर टकराएँगे। सौ मिनट मतलब एक घंटा और चालीस मिनट। तो दस बजे मिले थे तो एक घंटे चालीस मिनट के बाद फिर मिलेंगे, एक घंटा और चालीस मिनट, तो हो जाएगी ग्यारह चालीस। तो आपको यही बताना होता है कि वो दोनों उसी बिंदु पर कब मिलेंगे। यहाँ आपसे ये कभी नहीं बोलेगा एग्जाम वाला कि आप LCM निकालो। आपको खुद समझना पड़ेगा कि जब कोई बंदा टाइम ले रहा है, बीस बीस मिनट ले रहा है, तो बीस बीस मिनट का मतलब क्या हुआ, बीस बीस का पहाड़ा चल रहा है, पहाड़े का क्या मतलब हुआ, LCM चल रहा है। वहाँ आपको ये सोचना नहीं कि मैं सर LCM निकालूं इससे मुझे तो पल्ले नहीं पड़ता। अभी एचसीएफ में ऐसे ऐसे ही सवाल एचसीएफ में भी आएँगे, सेम सवाल होंगे, मतलब लैंग्वेज एक जैसी दिखेगी। तो आपको वहाँ ये समझना है कि कोई बंदा यहाँ पहले बीस मिनट में आया, फिर बीस मिनट में आया, फिर बीस मिनट में आया, तो क्या चल रहा है, पहाड़ा ही तो चल रहा है ना। तो आपको LCM निकालना है। तो अब ऐसे नहीं करना है एग्जाम में, आपको क्या करना है, सीधा समझ में आ गया सर ये बीस मिनट में आता है और ये, तो जो दोनों वापस उस बिंदु पर कितनी देर बाद मिलेंगे वो LCM होगा। दोनों उसी बिंदु पर वापस कितनी देर बाद मिलेंगे, दोनों उसी बिंदु पर, उसी बिंदु पर वापस मिलेंगे।
कब मिलेंगे? सर वो जो टाइम होगा वो होगा LCM किसका? 20 और 25 का। और LCM निकालने तुम्हें अच्छे से आता है, कैसे निकालोगे? क्या 25 LCM होगा? नहीं, 25 20 से नहीं करता, 50 नहीं, 75 नहीं, 100, ठीक है, तो 100 मिनट आएगा। 100 मिनट का मतलब होता है सर एक घंटा और 40 मिनट। तो अगर दो बजे मिले, ग्यारह दस बजे मिले थे तो 10 बजे के बाद प्लस करेंगे एक घंटा और 40 मिनट, तो आंसर आएगा ग्यारह बज के चालीस मिनट पर वो दोनों वापस से उसी बिंदु पर मिलेंगे। कुछ कहानी पल्ले पड़े। यहां पर ऐसा भी हो सकता है कि लेक्चर लग रहे हैं, दो क्लासेस है, एक के लेक्चर बीस बीस मिनट में लगते हैं, एक के लेक्चर 25 मिनट में लगते हैं, तो वो जो दोनों घंटे हैं वो एक साथ कब बजेगी? 10 बजे लेक्चर साथ में लगे, फिर 11:40 को फिर दोनों बेल एक साथ बजेगी 11:40 को। बात समझ में आ रही है? नहीं आया। तो ये था LCM, एक एग्जांपल मैंने दिया। अब हम समझते हैं किसको साहब, अब हम समझ लेते हैं एचसीएफ क्या होता है, ठीक है। एचसीएफ, यार इसमें ऐसे कितने बच्चे जिनको ये सब जो मैं पढ़ा रहा हूं ये चीजें पता थी? हाथ उठाना जरा, जिनको पता था, प्रगति को पता था सारी की सारी चीजें, ठीक है, वेरी गुड। कितने बच्चे ऐसे जिनको, कितने बच्चे ऐसे जिनको नया इसमें दिखा कि नई चीज थोड़ी सी लगी? देखो कहां से नया लग रहा है हर बार। देखो कितना मतलब दुख की बात कितनी है कि किसी को नया भी नहीं लग रहा है, किसी को पुराना भी। कुछ हाथ तो ऐसे रहते बस हम तो बैठेंगे सर, बस फीस भर तो दी है, अब क्या रह गया, चुपचाप पढ़ाओ ना तुम्हारा। मतलब कुछ बच्चों के दिमाग में मेंटेलिटी यही होती है, सर फीस भर तो दी है, टाइम पास क्यों कर रहे हो, जो पढ़ाना है वो पढ़ाओ, है कि नहीं? हाथ नहीं उठाएंगे हम, नाश्ता करवा रहे हो क्या तो हाथ उठाएं हम, घर वाले खर्चा करते हैं वो खिलाते पिलाते, हम यहाँ एनर्जी क्यों खराब करें, है कि नहीं? क्यों साहब? चलो हेडिंग डालेंगे साहब एच सी एफ, ठीक है, हाईएस्ट कॉमन मसा बोलते हैं इसको, अंग्रेजी में बोलते हैं हाईएस्ट कॉमन, है ना। और यहां पर मल्टीपल की जगह क्या आ गया, फैक्टर आ गया। फैक्टर का मतलब आप सभी को पता है, पहले हम पढ़ चुके हैं ये टॉपिक। फैक्टर मतलब गुणनखंड, गुणनखंड मतलब दिल के टुकड़े, ऐसा फैक्टर गुणनखंड, इसको हिंदी में बोलते हैं सर गुणनखंड। गुणनखंड कितने प्रकार के होते हैं? अभाज्य गुणनखंड होते हैं, प्राइम गुणनखंड होते हैं, है ना, सम गुणनखंड होते हैं, विषम गुणनखंड होते हैं, सब पढ़ा था ना। चलिए गुणनखंड को अपनी भाषा में बोले तो टुकड़े टुकड़े करना, है ना, किसी चीज के क्या कर देना, टुकड़े टुकड़े कर देना। लोग इसमें माहिर हैं, है कि नहीं? चलो एचसीएफ, एचसीएफ निकाल रहे हैं साहब। अगर इसके नाम को अपन समझने की कोशिश करें तो फैक्टर का मतलब होता है किसी चीज के क्या करना, टुकड़े करना, और उन टुकड़ों में यह ढूंढना कि कॉमन टुकड़ा कौन सा है, कॉमन टुकड़ा कौन सा है। अभी देखो एक एग्जांपल देता हूं, पटवारी भर्ती भी ऐसे होने वाली है। एक पटवारी जी अपने पहचान वाले हैं, तुम में से भी बहुत सारे पहचानते हैं उनको, यहाँ आते थे पहले लाइब्रेरी में। तो वो पटवारी तो हैं, पर उन्होंने पटवारी का फॉर्म फिर से भरा है।
<laughs> अब वो उनसे पूछना, किसी दिन बुलाएँगे उनको। पटवारी तो हैं, बट पटवारी का फॉर्म फिर से भरा है, पटवारी का फॉर्म इसलिए भरा है, उसमें पटवारी की पोस्ट पे अप्लाई नहीं किया है, उसमें और भी पोस्ट और हैं दूसरी, तो वो पटवारी से बेचारा तंग आ चुका है, तो वो दूसरी पोस्ट पे अप्लाई किया है। अब उसकी कहानी सुनना, उसका कहना यह पड़ा कि बहुत प्रेशर आता है सर, है ना, क्या आता है, बहुत प्रेशर आता है। तो हुआ क्या कि जो उनके ऊपर है, उनके ऊपर मतलब जो उनसे काम लेते हैं अधिकारी, वो उनको बहुत प्रेशर करते थे। तो हुआ क्या, मान लो आप सब पटवारी हो, आप सबकी मीटिंग हो रही है, अधिकारी आपके सामने है, तो किसी एक पटवारी ने काम अच्छा नहीं किया, किया भी होगा, हमको क्या मालूम भाई, तुम तुम्हारा एरिया संभाल रहे हो, इनका एरिया संभाल रहे हो, इनका एरिया संभाल रहे हैं, किसी एक को खड़े करके भला बुरा उल्टा सीधा गाली गलौज सब कर दिया उसको। पटवारी है, गाली भी पड़ती है वहां पटी, तो बाकी सब पटवारी क्या सोच रहे हैं, इसने काम नहीं किया होगा इसीलिए गाली दे रहे हैं इसको। उस दिन, पहले दिन क्या हुआ, इसने काम नहीं किया होगा इसलिए इसको गाली दे रहे हैं, ठीक है। फिर कहानी हुई दूसरी मीटिंग में, तो अब उसने काम किया, तीसरे को गाली दे दी, फिर चौथे को, तो हुआ क्या मालूम है, इसके टुकड़े तो पहले ही कर दिए थे उसने, फिर उसके टुकड़े भी कर दिए, फिर उसके टुकड़े, ये टुकड़े टुकड़े वाले जो थे ये धीरे धीरे भाई भाई बन गए। तो ऐसा पता चला आखिरी में कि सबके टुकड़े हो चुके हैं। <laughs> अब हुआ क्या मालूम है, अब सब भाई भाई हैं, अब सबको लग रहा है कि सब काम कर रहे हैं। पहले दिन क्या क्या मेंटली थी कि ये काम नहीं कर रहा होगा, अब क्या लग रहा है सबको, सब काम करते थे यही खराब है। <laughs> तो उन्होंने हड़ताल कर दी, बताओ सबने मिलकर अब हड़ताल कर दी। ये हड़ताल पहले दिन हो सकती थी, पर पहले दिन नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? इसको गाली देने मेरे को क्या करना है। <laughs> पर जब सबको गाली पड़ चुकी थी <laughs> तो वो सब भाई भाई हो चुके थे, सबके टुकड़े टुकड़े हो गए थे तब तक। चलो तो हम बात करते हैं यहाँ के टुकड़ों की, वो जो टुकड़े अलग है और तुम्हारे टुकड़े भी अलग हैं, है ना। कॉमन का मतलब होता है सर वही बात सभी में, कोई ऐसी चीज जो सब में हो, सभी में, ठीक है। और हाईएस्ट का मतलब होता है बड़े से बड़ा, बड़े से बड़ा। क्या आवाज कौन कर रहा है? अब देखो यार, नर्सरी एलकेजी का बच्चा होता तो अपन बोलते भी कि मस्ती मत करो बेटा, है कि नहीं। चलो फिर से दो नंबर लेते हैं साहब, कौन से नंबर लूं? मैंने लिया सर 25 और मैंने लिया 10। मुझे क्या निकालना है इन दोनों का? HCF। तो पहले तो हम ये करते हैं कि हम पहले ही फैक्टर वाला टॉपिक पढ़ चुके हैं। मैंने ये सीक्वेंस इसलिए डाला था कि आपको अगर फैक्टर पता होंगे तो इसको समझ पाओगे। अगर मैंने फैक्टर वाला टॉपिक नहीं पढ़ाया और सीधे यहाँ ले आया तो थोड़ी सी दिक्कत आएगी। अब आपको फैक्टर करना बहुत अच्छे से आता है, सब आता है कि नहीं आता है? 25 के अगर हम टुकड़े टुकड़े करें तो इसके जो टुकड़े टुकड़े होंगे, ये एक से भी कटता है, पांच से भी कटता है और 25 से भी कटता है। बोलो ये किसके टुकड़े हैं? ये टुकड़े हैं 25 के। अब हम बात करें 10 के टुकड़ों की, तो जो 10 के टुकड़े होते हैं साहब वो क्या होते हैं? एक, दो, पांच और 10। देखो ये टुकड़े इसके रहे, ये टुकड़े। अब इन टुकड़ों में जरा कॉमन ढूंढो कौन से टुकड़े हैं सर। कॉमन टुकड़े जो हमें नजर आ रहे हैं वो एक आ रहा है, इधर भी एक आ रहा है, पाँच भी आ रहा है और पाँच भी आ रहा है। टुकड़े भी ढूंढ लिए सर, टुकड़े कर भी लिए, टुकड़े कॉमन ढूंढ भी लिए, ऐसे टुकड़े ढूंढ भी लिए जो सभी में हो। अब बात कर रहे हो बड़ा टुकड़ा, हमें छोटा नहीं बताना है, एक तो क्या है छोटा टुकड़ा है, हमें बताना है बड़ा टुकड़ा। तो यही आपका क्या हो गया, एचसीएफ। तो इन दोनों नंबरों का जो एचसीएफ हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। अब बात को समझना, LCM जो हमने पढ़ा था, LCM एक ऐसा नंबर होता था जो इन नंबरों से पूरा डिवाइड होता था, नंबरों का भाग LCM में जाता था, नंबरों का भाग LCM में जाता था, हाँ या ना? यहां उल्टा है, यहां एचसीएफ का भाग नंबरों में जाता है, ये नंबर है एक्स और वाई, और ये क्या है, एचसीएफ है। तो एच का भाग मतलब यहां पर मैं उल्टा लिखूंगा, एक्स और वाई जो है उसमें किसका भाग जाना चाहिए, एक्स। एच क्या है, टुकड़ा है, तो टुकड़े से ये कट जाएंगे, बाकी तो कोई काट नहीं सकता इनको। जैसे माता पिता कट जाते हैं टुकड़े से, नहीं कटते हैं क्या? कटते नहीं है, नौकरी लग जाएगी तो कट जाएंगे। देखो जरा इधर, ये एक्स और ये वाई किससे कट गया, एच से कटेगा ना। और LCM में क्या होता था, LCM ऐसा होता था, और ये किससे कटता था, नंबरों से कटता था। बात समझ में आ रही है? चलो, ये पहाड़ा होता है इनका और ये इनका टुकड़ा होता है। ये क्या होता है, जिगर का टुकड़ा, और ये होता है जिगर का पहाड़ा। <laughs> यहां तक क्लियर है आपको? चलो, अब हमने LCM भी समझ लिया और एचसीएफ भी समझ लिया, पर इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या होगी? क्या इसको ऐसे हर बार टुकड़े टुकड़े करते रहेंगे? नहीं, इसकी जो ट्रिक होगी LCM निकालने की या एचसीएफ निकालने की, तो एचसीएफ आप कैसे निकालेंगे साहब? एचसीएफ का जो ट्रिक होगा, तो यहां पर जो ट्रिक होता है वो होता है यूक्लिड वाला, जो दसवीं में अब होता है, जब आप पढ़े थे शायद नहीं था। यूक्लिड का जो होता है, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम लगता है, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम, डिवीजन मतलब भाग वाला कोई विधि है, डिवीजन का मतलब ये होता है भाग देना। तो यहां पर भाग वाला कोई विधि है, कौन से दो नंबर थे साहब बताओ जरा, दस और पच्चीस। अगर मुझे इनका क्या निकालना है साहब, एचसीएफ निकालना है, तो हमें क्या करना है, जरा ध्यान सुनना भैया, इधर गौर फरमाइएगा साहब। क्या करते हैं इसमें, इसमें हम बड़ा नंबर लेते हैं, कौन सा, और बड़े नंबर को छोटे से क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, है ना। बड़ा नंबर छोटे से कहता है कि छोटे तू चाहे तो मुझे डिवाइड कर, कोई दिक्कत नहीं है, पर पूरा पूरा डिवाइड कर देना, अगर मैं बचा तो तू बचेगा नहीं फिर, ठीक है। ये बड़ा नंबर क्या कह रहा है कि भाई ठीक है मुझे डिवाइड कर, पर पूरा डिवाइड कर देना, अगर मैं जिंदा बचा तो फिर तू नहीं बचेगा। तो दस ने इसको डिवाइड किया, कितनी बार डिवाइड हुआ, दस दुआ, क्या ये पूरा डिवाइड कर पाया? मतलब आप कहानी किसकी बनेगी, दस की बनेगी। उसको पहले ही वार्निंग दिया था कि या तो पूरा डिवाइड करना, अदरवाइज तेरह नंबर लगेगा फिर, है कि नहीं? ये हीरोगिरी हो गई यहाँ तो। तो इस दस का नंबर इसने लगाया, फिर दस अब तू इधर आ, हो गया तेरा काम। अब पांच ने इसको पूरा पूरा डिवाइड कर डाला, देखो जरा, पांच दुआ दस, खत्म कहानी। यहां क्या आ गया, जीरो आ गया। तो आप ऐसी प्रोसेस करते जाओ जब तक यहां क्या ना आ जाए, रिमाइंडर जीरो ना आ जाए। जब तक रिमाइंडर जीरो ना आए तब तक आप ये करते जाओ। तो आखिरी बार जिसने डिवाइड किया था वही राजा, एचसीएफ।
ये बच गया। बोलो हाँ या ना? इसने इसको डिवाइड कर डाला। इसको वार्निंग दी थी दस ने कि यार देख, तू भी मुझे पकड़ के ले तो आया, डिवाइड करना तो पूरा कर देना, अगर बचा तो तू नहीं बचेगा। पर इसने उसको बचने नहीं दिया। तो आंसर कौन सा हो गया? जीता कौन, विजेता कौन रहा भाई आखिरी में? पाँच। तो यही एस कुछ पल्ले पड़ी कहानी। चलो ये तो छोटे नंबर थे, पर जब नंबर बड़े बड़े होते हैं ना, वहाँ कहानी उलझती है। चलो साहब, ये हो गया यूक्लिड का। एक और नंबर बड़ा बताओ यार कोई जरा, तुम्हारी बुक में से ढूंढ ढांड के कहीं से। इसका तो आप कैसे भी निकाल लोगे। कुछ बच्चे बोले, सर, ये तो हम स्कूल में ऐसे करते थे। दस होता था, दस के टुकड़े करते थे, दो का भाग दिया पाँच बार, पाँच का भाग दिया एक बार। तो दस का मतलब हो गया क्या सर? दो की घात एक, पाँच की घात एक। ऐसे पच्चीस का मतलब क्या हो गया? पच्चीस का मतलब हो गया पाँच की घात दो। तो एच क्या होता है सर? एच क्या होता है? हाईएस्ट पावर को लेना है कि कम पावर को लेना है, टुकड़े को लेना है। सर यहाँ दो है, यहाँ दो है ही नहीं तो दो लेंगे नहीं। यहाँ पाँच है, यहाँ भी पाँच है, पर पाँच एक बार कम पावर वाला लेंगे, ज़्यादा पावर वाला नहीं लेंगे। ये एचसीएफ होता है। तो मैं ये पढ़ाना नहीं चाह रहा हूँ, ये आप स्कूल में सीखे हो। कोई नंबर बताओ साहब। हाँ? बीस। साहब बोल रहे हैं बीस, ढाई सौ, एक सौ बीस। तीन नंबरों का क्या निकालना है? एच एक ऐसा, देखो पहला लॉजिक ये रहेगा कि पहले आप खुद सोचो, कुछ भी मत करो, ऐसा भी मत करो। पहले सोचो कि क्या कोई ऐसा नंबर है जो इसको भी उड़ा दे, इसको भी उड़ा दे और इसको भी उड़ा दे। दस तो है सर, दस तो तीनों को उड़ा सकता है, पर दस के अलावा बीस भी उड़ा सकता है क्या? देखो जरा, नहीं उड़ा सकता, इसको नहीं उड़ा पाएगा बीस, बारह नहीं उड़ा। तो आपको मुझे ऐसा लग रहा है भाई कि आंसर इसका जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए? कॉमन में दस ही होना चाहिए, ठीक है। तो एक काम करते हैं, अगर आपको ये मेथड समझना है तो हम समझा देते हैं। सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? ढाई सौ। तो बड़े नंबर को किसी छोटे नंबर से हमने डिवाइड किया, एक नंबर इन दोनों को लिया भी है ना, 120 से डिवाइड कितनी बार होगा ये? दो बार। कितना आ गया? 240। बोलो बचा कितना? 10। यहां कितना आ गया? 120 आएगा ना भाई। उसने डिवाइड नहीं कर पाया तो फिर कहा कि तू इधर आप, ये 10 से डिवाइड करेंगे कितनी बार जाएगा? 12 बार। कितना आ गया? 120। कितना रिमाइंडर हो गया? जीरो। जीता कौन? 10। पर अभी इसकी कहानी बची है, आप किसका LCM लेंगे? 10 और एचसीएफ लेंगे 20 का। ये वाला 10 और ये बचा हुआ 20। तो अब इसमें कॉमन क्या आएगा सर? 20 को किससे डिवाइड करेंगे? 10 से, और ये 10 इसको उड़ा देगा, 10 दुआ 20, खत्म कहानी। तो बचा कौन आखिरी में? 10। तो यही आपका एचसीएफ हो गया। तो यहां पर ध्यान समझने वाली बात यह थी कि ये एक प्रोसेस जरूर है, पर ये हर जगह क्यों लगाते हो? जहां आपको दिख रहा है कि सर यहां भी जीरो, यहां भी जीरो, यहां भी जीरो, तीनों का 10 कॉमन आ रहा है, उससे छोटा कोई नंबर है क्या, या उससे बड़ा कोई नंबर है क्या? बड़ा भी नहीं मिला, छोटा हो सकता है पर बड़ा नहीं मिला मुझे, तो 10 मेरा एचसीएफ हो गया था, ओनली अपन ने बता दिया। हाँ आप लोग क्या करो, कभी कभार ऐसे नंबर देता थ्री सेवन टू फाइव और एक नंबर दे दिया टू सेवन टू टू फाइव ऐसा कुछ दे दिया। अब इसमें कॉमन पूछ लिया आपसे, तो यहाँ पर 25 तो है, 25 दोनों करते हैं, पर हो सकता है 50 75 भी हो सकता है, 75 से भी कर सकता है दोनों। तो इस केस में आप क्या करो, इस केस में सैंतीस पचहत्तर को किससे डिवाइड करो, सैंतीस पच्चीस को डिवाइड कर दो किससे, 200। इसके लिए ऐसे नंबरों के लिए हम इस मेथड का यूज करेंगे जो सिंपल से है ना, उसमें थोड़ा ना करेंगे, उसमें डायरेक्टली बता देंगे सर ये इसमें पांच इससे भी कटा इससे भी कटा, एचसीएफ हो गया, पांच इसका टुकड़ा भी है इसका टुकड़ा भी है। पर यहां हम समझ नहीं पाते कि 25 होगा कि 75 होगा कि 125 होगा, हो सकता है 125 से ये भी कटे और ये भी कटे, हालांकि ये नहीं कटेगा, हो सकता है 225 से कटे ये और 225 से ये भी कटे, हो सकता है ना ऐसा, तो इसलिए हमें ये डिवाइड करना पड़ता है। चलो 225 का भाग इसमें कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा ना, एक बार, एक बार भाग गया 225। लिख दो साहब, 12 में से 5 गया बोलो कितना, 7, 6 में से 2 गया तो 4, और यहां कितना बचेगा 1, और ये वाला 5 आ जाएगा। अब आप सोचो यहां 225 है, ये 200 है और ये 1400 है, 7 बार भाग जाना चाहिए, पर मैं 6 ही बार दूंगा क्योंकि यहां 200 के साथ 25 भी है तो वो भी तो बढ़ेगा। तो हमने कितनी बार भाग दिया इसका, 6 बार। 25 का 6, 200 का 6 बार में कितना हो जाएगा 1400, और 25 का 6 बार में 150, 1400 और 150 सात ज्यादा हो जाएगा, फिर भी 1550 हो गया। अरे 1550 हो गया। अगर मैं इसका पाड़ा 6 बार बोलूंगा, ध्यान सुनना, 6 बार, तो 200 का पाड़ा 6 बार में कितना होगा, 1200 ही हो रहा है, मैं 14 बोल दिया था, ठीक है, 1200 ये और 150, 1350 आ रहा है, ठीक है यहां तक। तो 6 बार में कितना गया, 1350। कितना बचा साहब देखो जरा, 5 मेरे हिसाब से देख लूं, 2 1, 125 बच रहा है। अब, अब देखो क्या ये से डिवाइड हो रहा है, नहीं हो रहा, तो अब यहां कौन आ जाएगा, 225। करें 225 को डिवाइड, एक बार डिवाइड होगा, कितना बचेगा साहब, 100। क्या ये 100 से डिवाइड हो रहा है, तो फिर कौन आ जाएगा उधर, 125। मतलब कुल मिला के आपका जो एचसीएफ आ रहा है वो 25 है, एक बार कटेगा, 100 आया, ये 25, 25 100 से कट जाएगा, तो यही आपका क्या हो गया एचसीएफ। 25 से 100 कट जाएगा ना आखिरी में, तो एचसीएफ हो गया। देखो इस केस में 25 आंसर आ गया, हमें दिख भी रहा था 25 तो, पर कभी 50 होता, सॉरी 75 होता तो हो सकता था 75 से दोनों कट जाए, हो सकता था ना, इसलिए हमको ये चेक करके देखना पड़ेगा। और अभी तो ये नंबर है, कभी कभार 5-5 नंबर वाले भी होंगे, 2 नंबर, वहां पर ये ढूंढना टफ हो जाएगा और इसे फैक्टर करना भी टफ हो जाएगा। तो क्या आपको ये मेथड क्लियर है साहब? मेथड का नाम होता है यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिदम। डिवीजन का एल्गोरिदम है, बार बार डिवीजन हो रहा है। एल्गोरिदम का मतलब होता है प्रोसेस, कोई विधि। जैसे मैगी बना, मैगी का पैकेट ला तो उस पर क्या लिखा, लिखा था पीछे कि पहले वाटका लेना है, <laughs> फिर उसमें पानी डालना है, फिर उसको गर्म करना है। कि पहले सीधा आपने मैगी डाल दी जमीन पर, आप वाटका लेके उसमें से डालेंगे उसमें, ऐसा नहीं करें भाई, जो स्टेप्स है उस स्टेप को फॉलो करते हैं। वैसे यहाँ पर ये एल्गोरिदम होता है। एल्गोरिदम का मतलब होता है कोई काम करने की स्टेप्स।
उम्मीद है आपको LCM और एचसीएफ समझ में आ गया होगा। अब एक लास्ट कहानी इसकी बची है इस टॉपिक की कॉन्सेप्ट में, उसके बाद केवल सवालों को ही प्रैक्टिस करना है, केवल प्रैक्टिस आपको करनी क्वेश्चंस की। तो लास्ट जो चीज बची है मोस्ट इंपोर्टेंट एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलते भी हैं। क्या इधर ध्यान देना भाई, मैंने दो नंबर लिए, एक लिया भाई 25 और एक ले लेते हैं अपन क्या, 30 ले ले, 30, ठीक है। आप मुझे बताना साहब, एक नंबर मैंने लिया कौन सा साहब, 25, और एक कौन सा लिया 30। सर मुझे बताओ इसका LCM क्या होगा? LCM क्या होगा? LCM किसका? 25 और 30 का। कौन बता देगा साहब? 150। लिख दूं, सबको मालूम है ये। अगर मैं पूछूं एचसीएफ क्या होगा तो क्या बताओगे साहब? एचसीएफ किसका? 25 और 30 का। कितना आ गया सर? 5। मैंने एक चीज यहां पर देखी, एनालिसिस किया कि ये जो दो नंबर हैं, ये एक्स है और ये वाई है, ये एल है और ये एच है। मैंने एक्स और वाई का मल्टीप्लाई किया तो एक्स कितना है 25 और वाई कितना है 30, तो गुणा करने पर कितना आया? 750 आ रहा है। कितना आ रहा है? फिर मैंने कहा एक काम करें सर, LCM और एचसीएफ का भी गुणा करके देखते हैं। तो मैंने 150 का गुणा किसमें किया? 5 में, तो भी 750 ही आ रहा है। तो कुछ पल्ले पड़ी कहानी तुम्हारे कि सर इनका गुणा करने पर और इनका गुणा करने पर आंसर सेम आता है, that means ये एक फार्मूला बन गया कि कभी भी किन्हीं दो नंबरों का LCM और एचसीएफ का गुणा करने पर जो आंसर आता है वही आंसर उन नंबरों का गुणा करने पर भी आता है। किन्हीं दो नंबरों का प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब गुणा, किन्हीं दो नंबरों का प्रोडक्ट उनके LCM और एचसीएफ के प्रोडक्ट के बराबर होता है। आ गई बात समझ में? तो कभी कभार एग्जाम में ऐसे सवाल भी आपसे पूछे जाते हैं। कैसे सवाल साहब? कि आपको बोल देगा, अरे लिख रहे कि एक नंबर है 25, ऐसा दे देगा कि LCM ऑफ 25 और 30 इज इक्वल टू कितना भाई? 150। तो बताओ एचसीएफ क्या होगा? ये ऐसा सवाल हो गया बस। कुछ पल्ले पड़ा? क्या है सब? एक्स कितना है 25, वाई कितना है और ये क्या है? LCM है। तो हमें पता है, we know that किन्हीं भी दो नंबरों का प्रोडक्ट उनके LCM और एचसीएफ के गुणा के बरोबर होता है। इनका प्रोडक्ट कितना आएगा सर? 750। LCM कितना है? 150। एचसीएफ हमें नहीं मालूम, एचसीएफ निकालना है तो 150 इधर आएगा, तो 750 बट्टे कितना हो गया साहब? 150, बरोबर कितना हो गया साहब? एच। दिस से दिस को उड़ाया तो एच बराबर कितना आ गया? 5। ये एक फार्मूला भी आपको पता होना चाहिए। तो एक बार फिर से सारी चीजें देख लो, क्या सारी चीजें आपको समझ में आ चुकी है। देखो पहले हमने पढ़ा था LCM क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होता है, पहाड़ा क्या होता है, LCM निकालते कैसे, उसका ट्रिक भी देखा था। हाँ, फिर, फिर हमने डिस्कस क्या किया साहब, कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करके देखे, है ना। फिर हमने डिस्कस किया था एक उसका क्वेश्चन कि LCM हम कैसे पहचानेंगे कि किस सवाल में हमें LCM लेना है, किसमें एचसीएफ लेना है। फिर हमने डिस्कस किया था साहब एचसीएफ क्या होता है, है ना, उसके भी कुछ एग्जाम्पल लिए।
और अब कुछ सवाल अपन ले लेते हैं। जैसे देखो ये एक सवाल है, अब आप खुद सोचना यहाँ क्या लिखा है, LCM निकालना कि एचसीएफ निकालना है। चलो इसमें तो लिख दिया है, इसमें तो लिख दिया, क्या निकालना है? मसा मतलब क्या होता है? एचसीएफ। तो इसमें एचसीएफ निकालना है तो लिखा है, ये तो लिखा है, इसमें क्या निकालना है? देखो ध्यान से पढ़ना, वह बड़ी से बड़ी संख्या, बड़ी से बड़ी हाईएस्ट संख्या ज्ञात कीजिए जो चौबीस साठ चौरासी को, देखो ये बड़ी से बड़ी देखने से मत कंफ्यूज होना है ना, बड़ी से बड़ी में LCM भी निकलता है कभी कभार, भले वहां लिस्ट होता है। हमसे पूछा है कि एक संख्या निकालनी है जो चौबीस साठ और चौरासी को, कंफ्यूज हो रहे फिर से तुम, को क्या करे, पूरी तरह डिवाइड करे। मतलब हमें एक ऐसा नंबर निकालना है जो चौबीस को डिवाइड करे, किसको डिवाइड करे, साठ को और चौरासी को, को, को डिवाइड करे। को डिवाइड करने वाला एचसीएफ होता है, को डिवाइड करने वाला क्या होता है, एचसीएफ होता है। नंबरों को डिवाइड करने वाला एचसीएफ होता है और नंबरों से डिवाइड होने वाला, ये चीजें तुम्हें पल्ले पड़ी। ये लिखने का रीजन ये था कि जब मैं यहां लिख दूंगा तो वहां समझाने में आ जाएगा। ये वहां आपको क्या है, बहुत सारे बच्चे हैं समझ ही नहीं पाते। ये सवाल एग्जाम में तो आ गया, उसको LCM भी निकालते आता, एचसीएफ भी आता, पर यही नहीं पल्ले पड़ा कि इसमें LCM निकालू कि एचसीएफ। अभी क्या आपको सभी को क्लियर है कि यहाँ LCM निकालना कि एचसीएफ? चौबीस साठ तथा चौरासी को, इन नंबरों को डिवाइड करने वाला नंबर टुकड़ा होता है। भाई टुकड़ा ही डिवाइड कर सकता है, दादा तो डिवाइड करेंगे नहीं। चलो <laughs> तो एचसीएफ कितना आ गया साहब, किसका एचसीएफ? चौबीस का, साठ का और चौरासी का। सर बारह एक ऐसा नंबर है जो इन सबको डिवाइड करता है। क्या चौबीस से ये डिवाइड होता है? अट्ठारह से नहीं होता, बारह ही आएगा। बारह पंजे साठ, बारह से कट रहा है क्या? नहीं कट रहा है यार, ये बारह से चौरासी होता है क्या? चलो तो ये आपका क्या आ गया, एचसीएफ हो गया पहला आंसर आपका। चलो दूसरा बताओ जरा। अब दूसरा हलवा नहीं है, उसने लिख तो दिया है पर ये नंबर बड़े बड़े हैं, तो आप यहाँ कॉमन ढूंढ नहीं पाओगे। जैसे तुमने यहाँ तो कॉमन देख के बता दिया कि सर बारह एक नंबर है जो तीनों को उड़ा देगा, क्योंकि हमें बारह का पहाड़ा याद है, तो बारह में ये भी आता है, ये भी आता है और ये भी आता है। पर अब कौन सा पहाड़ा ऐसा जिसमें ये आते हो, वो सोचना थोड़ा सा मुश्किल है। तो हमने यहां पर क्या सीखा था, बड़ा नंबर कौन सा है सर? तो बड़ा नंबर कहता है अपने छोटे से कि भाई देख तेरा दिन है, तू चाहे तो डिवाइड कर, कोई दिक्कत नहीं, पर बचना नहीं चाहिए, अगर बचा तो तेरी खैर नहीं है। करे डिवाइड इसको, कितनी बार जाएगा, एक बार। अरे हाँ या ना, माइनस करें, चार में से दुई गया तो दुई, पांच में से जीरो गया पांच, छह में से पांच गया एक, और तीन में से एक गई कितनी, एक। अब क्या बच रहा है, तो फिर हम क्या करेंगे साहब, पच्चीस जीरो दो। तुम्हें क्या लगता है कि मुझे इंग्लिश में बोलते नहीं आता इसको?
मैं तो ऐसे ही बोल रहा हूं साहब। ग्यारह दुआ बाईस, दो बार जाएगा साहब, दो बार, तो दो दुआ चार, पांच दुआ दस, दो एकम दो और एक तीन, और ये दो, माइनस कर दूं, कुछ गलत तो नहीं है। बारह में से चार गए कितना बचा आठ, नौ में से जीरो गई तो नौ, चार में से तीन गई तो एक, और कट्टस पिट्टस। अब क्या आएगा यहां पर, ग्यारह ग्यारह एक दो, काटो भाई, ये लो, ऐसे कहानी होती है भाया। कितनी बार जा रहा है, अरे बताओ कितनी बार जा रहा है, नौ बार पूरा जा रहा है क्या, क्या बात कर रहा है। आठ का पहाड़ा बोलो, आटा पंजे चालीस, आठ छह अड़तालीस, आठ चौक बत्तीस, चार बार में जा रहा होगा यार शायद, देखो चार दो आठ सौ ही होगा, क्यों? तो अभी भी नहीं जाएगा तो करके देख लो। चलो एक सौ अंठानवे कितनी बार जा रहा है, दो सौ ही मानो इसको, इसको क्या मानो, देखो आप कैसे अंदाजा लगाओ, ये दो सौ है और यहाँ ग्यारह सौ है, लगभग पांच बार तो पक्का पक्का जाएगा। पांच बार क्यों नहीं जाएगा साहब, जब ये दो सौ लिखा है या ग्यारह सौ तो हजार भी होता तो भी जाता पांच बार तो। अरे हाँ या ना, तो पांच बार मैंने दे दिया। अब सोचो दो सौ का पहाड़ा पांच बार अगर मैं बोलता, ध्यान समझना, छह बार जा रहा है, दो सौ का पहाड़ा अगर मैं छह पांच बार बोलूं, मुझे एक सौ अंठानवे का पहाड़ा नहीं आता, दो सौ का पहाड़ा आता है, दो सौ का पहाड़ा पांच बार में हजार आएगा, पर मुझे पहाड़ा बोलना था किसका, एक सौ अंठानवे का, मैंने बोल किसका दिया, दो सौ का, मतलब दो का पहाड़ा मैंने ज्यादा बोल दिया, कितनी बार, पांच बार, तो दस कम कर दो, नौ सौ नब्बे माइनस कर दो, कितना बचा सर, दो, पंद्रह में से नौ गई तो छह, यहां कितना बचेगा भाई, एक, एक सौ बासठ। अब देखो पता चल जाएगा कि भाग नहीं जाता, एक सौ अंठानवे ज्यादा होता तो इसका मतलब छह बार जाता है ना। अब देखो फिर ये क्या आ जाएगा यहां पर, एक सौ अंठानवे, फिर भाग नहीं जा रहा है, एक बार जा रहा है, तो एक सौ बासठ है ना, कितना आया साहब, हम्म छह, नौ और छह, नौ छह घटाएं कितना बचेगा, तीन, और ये जीरो। अब छत्तीस का पहाड़ा देखो, क्या एक सौ बासठ में जा रहा है, नहीं जा रहा अभी भी, है ना। देखो इतना आपको करना नहीं एग्जाम में, एग्जाम में ऑप्शन भी होंगे, फिलहाल हम मेथड सीख रहे हैं केवल। एग्जाम में क्या होंगे एचसीएफ के, तो आपको क्या करते हैं, केवल उत्तर उठाते हैं, पहले उत्तर से इसको डिवाइड करते हैं और इसको करते हैं, क्या जा रहा है भाग, दूसरा उत्तर उठाते हैं, इसको भाग देते और इसको भी देते, क्या जा रहा है भाग, जिससे भाग चले जाता वो उत्तर हो जाता, हाँ या ना। ये तो हमें पहले समझ में आ गया। इससे क्या होता है, टुकड़ा होता है, इसका भी टुकड़ा और इसका भी टुकड़ा, और जब टुकड़ा दिया है तो टुकड़े से डिवाइड करके देख लेते, पर चूंकि हम क्या समझ रहे हैं अभी मेथड, इसलिए यहां पर ऑप्शन नहीं है। चलो छत्तीस का भाग कितनी बार जाएगा, चार बार, छत्तीस चौक एक सौ चौवालीस, वन फोर्टी फोर है ना, माइनस करने पर कितना आया साहब, बोलो आठ एक अट्ठारह। अब ये अट्ठारह एचसीएफ आ गया आपका, क्योंकि छत्तीस को काट देगा ये, काट देगा ना। तो इसका एचसीएफ जो आएगा कितना आ गया, इसका जो एचसीएफ आ गया वो आ गया अट्ठारह। अट्ठारह एक ऐसा नंबर है जो इसको भी काटेगा और इसको भी। अब मेरी बात सुनना साहब, इतना आपको करना नहीं है एग्जाम में। आपके पास चार उत्तर में एक उत्तर ये भी तो होगा, तो आप ये भी कर सकते थे कि अट्ठारह से इनमें से कौन सा नंबर कटता है, ये भी करना चाहिए भी। अट्ठारह से डिवाइड पूरा नहीं करना है, वहां भी आपको ये देखना है कि इसका अच्छा अट्ठारह का डिजिट सम क्या आएगा, नौ। तो यहां पर आपको देखना है कि इसमें कौन सा ऐसा नंबर है जिसका डिजिट सम क्या आ रहा है, नौ आ रहा है। आएगा ही आएगा, अरे आएगा ही आएगा, ये तो हम पहले पढ़ चुके हैं। अरे पढ़ा था कि नहीं? विभाज्यता हमने क्यों पढ़ा? ताकि हम यहाँ जब भाग देने वाली कहानी है तो भाग पूरा देके ना देखें, हम समझ जाएं कि ये कट रहा है कि नहीं कट रहा है। एक चीज, कोई नंबर अट्ठारह से कब कटेगा साहब, देखो जरा सर, ये अट्ठारह से तभी कटेगा जब आखिरी का अंक किससे कट रहा हो, दो से। अट्ठारह का मतलब नौ से भी कटना चाहिए और दो से तो तब कटेगा ना जब यहाँ आखिरी का, तो दो से तो ही कट रहा है। अच्छा अब नौ से कब कटता है कोई, जब इनके डिजिट का सम क्या हो, नौ हो या नौ का मल्टीपल हो, तो आप वो भी चेक कर लोगे। तो भाग देके नहीं देखना है आपको, केवल डिजिट सम करके देखना है, हाँ या ना। आप लोगों ने विभाज्यता वाला टॉपिक पढ़ा है, कल ही पढ़ाया था, तो कल जो पढ़ाया था अगर आपने नहीं देखा तो उस वीडियो को अच्छे से देखो, क्योंकि जो पीछे जितने भी टॉपिक हमने पढ़े हैं अगर आप उनको छोड़ छोड़ के पढ़ रहे हो तो आगे आपके हालात ऐसे हो जाएंगे कि ना इधर के रहोगे ना उधर के, ना घर के ना घाट के, धोबी का। तो आप वो समझ लो कि आप ना घर के रहोगे ना घाट के रहोगे। घर वालों ने छोड़ दिया दो साल, पर आफ्टर टू ईयर, दो साल के बाद आपने कहीं का तो हो जाना चाहिए, घर के भले ही ना हो पर घाट के हो जाना चाहिए। क्या जरा बताओ भाई इसका आंसर क्या आएगा? टाइम कितना हो गया साहब? चलो आंसर बताओ। तो ये एक टॉपिक था आपका LCM और एचसीएफ वाला, बेसिक हमने बहुत अच्छे से क्लियर कर लिया है। अब हम केवल क्या करेंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। तो आप लोग कोई नर्सरी एलकेजी के बच्चे हो नहीं, दुनिया का कंटेंट आपके पास पड़ा हुआ है, पीडीएफ पड़ी हुई है, ऑनलाइन कोर्स पड़ा हुआ है, बुक्स पड़ी हुई है। तो बुक्स काहे के लिए है, ऑनलाइन कोर्स काहे के लिए है कि हम उसमें से सवालों को ढूंढें और करने की कोशिश करें। जो क्वेश्चन नहीं बने वो आप लेके आओ, पर घर से कम से कम दो चार आठ दस सवाल करके ही आना। दो चार आठ सवाल आपको करके आना ही है। तो आप करके आओगे तो चीज हो जाएगी। तो अपन फिर डिस्कस करेंगे ये सवाल, जो भी आपके डाउट होंगे LCM एचसीएफ से रिलेटेड, वो सारे सारे सवाल अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो इसको उड़ा देते हैं यहां तक भैया।